Hello guys, welcome to this video. तो आज की इस एपिसोड में हम लोग iron man और cyborg की बैटल को डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले इन दोनों की पावर्स एंड एबिलिटीज़ के बारे में जानेंगे, उसके बाद देखेंगे अगर इन दोनों में फाइट हुआ तो कौन जीत सकता है। अगर बात करें cyborg के बारे में तो उसकी टेक ऑर्गेनिक फिजियोलॉजी उसे प्रोवाइड करता है कई सारे पावर्स एंड एबिलिटीज़ को, जिसमें आता है सुपर ह्यूमन स्ट्रेंथ। उसने एक हाथ से एक्वामैन को हवा में पकड़े रखा था। उसने अपनी स्ट्रेंथ को यूज करके सुपरमैन को हेल्प किया था मदर बॉक्स अलग करने में। वो अपनी मॉडरेट एफर्ट से five to ten tons of weight को तो उठा ही सकता है। cyborg के पास है सुपर ह्यूमन ड्यूरेबिलिटी। cyborg की साइबरनेटिक बॉडी एक्सट्रीमली ड्यूरेबल है। उसकी बॉडी बुलेट प्रूफ है। सिर्फ यही नहीं, वो सर्वाइव कर सकता है मिसाइल्स एंड ग्रेनेड की एक्सप्लोजन को भी। लेकिन अगर कोई cyborg से ज्यादा पावरफुल होगा तो वो cyborg को इंजर्ड कर सकता है, यानी cyborg की साइबरनेटिक बॉडी को तोड़ सकता है, जैसे कि स्टेपेनॉफ ने cyborg की लेग को उसकी बॉडी से अलग कर दिया था। cyborg के पास है सुपर ह्यूमन स्पीड। वो सुपरमैन या फिर फ्लैश जितना इतना फास्ट तो नहीं है, लेकिन वो ऑर्डिनरी ह्यूमन से बहुत ही ज्यादा फास्ट है। वो अपनी स्पीड को यूज करके पलक झपकते यहाँ से वहां जा सकता है। cyborg के पास है सुपर ह्यूमन रिफ्लेक्सेस। उसकी ब्रेन की बायो साइबर इंटरफेस उसे प्रोवाइड करता है इनहेंस्ड रिफ्लेक्सेस। साइबर अपने ओपोनेंट के अटैक पर बहुत ही जल्दी रिएक्ट करता है। सिर्फ यही नहीं, वो बुलेट्स या फिर मिसाइल्स को भी डॉच कर सकता है। cyborg के पास है सुपर ह्यूमन स्टेमिना। उसकी स्टेमिना इनक्रेडिबल है। वो बिना खाए, बिना सोए, बिना ब्रीदिंग के अपने एनिमीज से बहुत ही लॉन्ग टाइम तक लड़ सकता है। cyborg के पास है लॉन्गजेविटी। cyborg इम्यून है किसी भी टाइप की इलनेसेस से, और cyborg की कोई एजिंग भी नहीं है। वो अनलिमिटेड लाइफ स्पैन कर सकता है। cyborg के पास है सेल्फ मॉडिफिकेशन की एबिलिटी, जिसमें आता है self repairing and self weapon creation. Cyborg किसी भी वुंड या फिर किसी भी डैमेज से अपनी ऑर्गेनिक बॉडी पार्ट्स को मिनटों में रीजनरेट कर लेता है। क्योंकि cyborg के पास है सेल्फ वेपन क्रिएशन की एबिलिटी, तो वो अपनी इस एबिलिटी को यूज करके कई सारे वेपन्स जनरेट कर सकता है, जिसमें आता है प्लाज्मा कैनन, जिससे वो बहुत ही ज्यादा powerful and blasting blue hot plasma को प्रोजेक्शन करता है। इसके बाद cyborg के पास है रॉकेट लॉन्चर। इसको यूज करके cyborg अपने ओपोनेंट के ऊपर पावरफुल मिसाइल शूट कर सकता है। cyborg के पास है अपनी शील्ड। वो अपने आर्म्स को शील्ड में बदल सकता है, जो कि इतना पावरफुल है कि सुपरमैन की हीट विजन को भी डिफ्लेक्ट कर सकता है। cyborg के पास है टेक्नोलॉजी मैनिपुलेशन की एबिलिटी। वो अपनी इस एबिलिटी को यूज करके हाईली सिक्योर्ड बैट कंप्यूटर को भी एक्सेस कर पाया था। इसके अलावा वो होलोग्राफिक प्रोजेक्शन भी कर सकता है और उसके पास टेक्नोलॉजी इनहेंसमेंट की भी एबिलिटी है। cyborg ग्रेट स्पीड से उड़ भी सकता है। cyborg की इंटेलेक्ट जीनियस लेवल पर है।
cyborg जब ह्यूमन था तब भी से ही वो जीनियस था, लेकिन victor stone जब cyborg में बदल गया था तब उसकी माइंड इंटरनेट से वेस्ट अमाउंट ऑफ डाटा को अब्सॉर्ब करने के बाद उसकी इंटेलेक्ट लेवल एक नेक्स्ट लेवल पर चला गया है। cyborg एक मास्टर इंजीनियर है, वो किसी भी मशीनरी ऑब्जेक्ट्स को मैनिपुलेट कर सकता है। cyborg जब ह्यूमन यानी victor stone था तब वो एक एक्सपर्ट एथलीट था, इसलिए cyborg भी एथलेटिक मूव्स को परफॉर्म कर सकता है। cyborg एक्सपर्ट है स्टेल्थ कॉम्बैट में और वो एक मास्टर कॉम्बैटेंट भी है, और cyborg एक मास्टर मार्क्समैन भी है। तो ये तो था cyborg की पावर्स एंड एबिलिटीज। अभी अगर हम बात करें iron man की मार्क पचासी आर्मर के बारे में, तो इस आर्मर को फंक्शन किया गया है नैनाइट टेक्नोलॉजी को यूज करके, और ये आर्मर tony stark की one of the great and powerful armour में से एक है। तो ये आर्मर tony stark को प्रोवाइड करता है सुपर ह्यूमन स्ट्रेंथ। इस आर्मर को यूज करके tony stark ने थैनोस को फिजिकली असॉल्ट कर पाया था, और iron man ने अपनी इस आर्मर को यूज करके कई सारे आउटराइडर्स एंड थैनोस की आर्मी मेंबर्स को मारा भी है। मार्क पचासी एक्सट्रीमली ड्यूरेबल है। iron man अपनी इस आर्मर को यूज करके कई बार थैनोस के अटैक्स को झेला है, और सिर्फ यही नहीं, म्योनिर से एक्सीडेंटल ब्लो लगने के बाद भी tony stark सिर्फ नॉकडाउन हुआ था, लेकिन आर्मर को कुछ भी नहीं हुआ था। इस आर्मर पे है इनहेंस्ड हर्ड। ये आर्मर कैपेबल है किसी भी मशीनरी ऑब्जेक्ट्स और इन्वायरमेंट को एनालाइजिंग करने में। सिर्फ यही नहीं, इस आर्मर को यूज करके tony stark दीवार की उस पार की ऑब्जेक्ट्स को भी एनालाइज कर सकता है। तो अभी अगर हम बात करें इस आर्मर की वेपन्स वैरायटी के बारे में, तो इस आर्मर पे है रिपल्सर्स। रिपल्सर को यूज करके iron man हाई इंटेंसिटी से एनर्जी बीम्स को फायर कर सकता है। रिपल्सर iron man की पंचेस एंड किक्स की पावर को भी इनहेंस्ड करता है। iron man की इस आर्मर पे है यूनिबीम। iron man अपनी आर्क रिएक्टर की सेंट्रल से एक बहुत ही ज्यादा पावरफुल एनर्जी ब्लास्ट को प्रोजेक्शन कर सकता है, जो कि कैपेबल है थैनोस या फिर थॉर जैसे पावरफुल बीइंग्स को नॉक बैक करने में। iron man की इस आर्मर पे है एडवांस्ड लेजर सिस्टम, जिससे वो बहुत ही ज्यादा स्ट्रॉन्ग मेटल को भी काट सकता है। iron man की इस आर्मर पे है नैनाइट मैनिपुलेशन की एबिलिटी। वो आर्मर की नैनोबॉट्स को रिकॉन्फ़िगर करके किसी भी टाइप की वेपन्स बना सकता है अपने एनर्जी ब्लास्ट या फिर अटैक्स को परफॉर्म करने के लिए। iron man की इस आर्मर पे है सूट मटेरियलाइजेशन की एबिलिटी। वो अपनी चेस्ट पे लगे आर्क रिएक्टर को प्रेस करके अपनी बॉडी की किसी भी इंडिविजुअल पार्ट्स पे सूट को मटेरियलाइज कर सकता है, जैसे कि अपने हाथ पे या फिर पैर पे। iron man की इस आर्मर पे है लाइटनिंग रिफोकसिंग की एबिलिटी। जैसा कि हमने मूवी पे देखा, iron man ने अपनी बैक पे लगे सिक्स एनर्जी अब्जॉर्बिंग पैनल को यूज करके थॉर की लाइटनिंग ब्लास्ट को एब्जॉर्ब करके थैनोस के ऊपर प्रोजेक्शन किया था, जो कि इतना ज्यादा पावरफुल है कि थैनोस को नॉक बैक कर सकता है। iron man की इस आर्मर पे है एनर्जी ब्लेड्स। वो अपने आर्मर की नैनो टेक्नोलॉजी को यूज करके इस ब्लेड को बनाता है, जो कि थैनोस के साथ फाइट करते दौरान हमने देखा था। iron man की इस आर्मर पे रिपल्सर कैनन भी है।
tony stark आर्मर को मटेरियलाइज करके अपने हाथों के आसपास लार्ज एपर्चर्स बना सकता है जो कि रिपल्सर ब्लास्ट की एनर्जी को इन्हेंस्ड करता है। tony stark की इस आर्मर पे है माइक्रो मिसाइल लॉन्चर जो कि उसकी शोल्डर से निकलता है और वो अपने इस माइक्रो मिसाइल को यूज करके बहुत ही ज्यादा पावरफुल एक्सप्लोजन भी कर सकता है। tony stark की इस आर्मर पे है मेडिकल स्प्रे जो कि हमने मूवी पे देखा था कि उसने हल्क के ऊपर यूज किया था। tony stark की इस आर्मर पे है जीरो कैनन्स जो कि लिक्विड नाइट्रोजन से बना एक वेपन है। tony stark अपनी इस आर्मर से एनर्जी शील्ड्स को भी बना सकता है जो कि बहुत ही ज्यादा पावरफुल है। tony stark अपनी इस आर्मर से होलोग्राम रिकॉर्डिंग भी कर सकता है। tony stark की इस आर्मर उसे फ्लाइट की एबिलिटी को भी प्रोवाइड करता है और वो बहुत ही ज्यादा तेजी से उड़ सकता है। जेट प्रोपल्शन को यूज करके वो अपनी स्पीड को बहुत ही ज्यादा इनहेंस्ड कर सकता है। tony stark की इस आर्मर पे है इन्फिनिटी स्टोन्स को होल्ड करने की एबिलिटी। tony stark अपनी इस आर्मर के यूज करके इन्फिनिटी स्टोन्स को होल्ड कर सकता है और उनकी पावर को यूज करके स्नैप भी कर सकता है। इन सब चीजों के अलावा iron man यानी tony stark बहुत ही ज्यादा इंटेलिजेंट है। वो अपनी इंटेलिजेंस को यूज करके लिटरली कुछ भी कर सकता है और इसका एग्जाम्पल आप लोगों ने मूवी से तो देखा ही होगा। तो ये तो था iron man की मार्क पचासी आर्मर की पावर्स एंड एबिलिटीज। तो ये दोनों कैरेक्टर ही बहुत ही ज्यादा पावरफुल है और दोनों के पास ही काफी सारे एबिलिटीज है। तो इन दोनों कैरेक्टर की पावर्स एंड एबिलिटीज को एनालिसिस करने के बाद मुझे ये लगता है इस बैटल में कई सारे पॉसिबिलिटीज हो सकता है। तो अगर यहाँ पर हम बात करें strength, speed, durability and reflexes के बारे में तो दोनों कैरेक्टर ही कोई किसी से कम नहीं है, लेकिन cyborg की स्टेमिना iron man से ज्यादा है। cyborg तो बिना खाए, बिना सोए, बिना ब्रीथिंग के भी बहुत ही लॉन्ग टाइम तक लड़ सकता है, लेकिन iron man लड़ते लड़ते किसी ना किसी टाइम पर तो जरूर थकेगा। तो इस बैटल में अगर cyborg ने iron man की आर्मर की आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को हैक कर लिया तो इस बैटल में iron man को बहुत ही ज्यादा दिक्कत होगा और ऐसा भी हो सकता है वो इस बैटल को हार जाए। और मुझे लगता है cyborg ऐसा कर भी सकता है क्योंकि उसने हाईली सिक्योर्ड बैट कंप्यूटर को भी एक्सेस कर लिया था, लेकिन iron man की आर्मर की आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को हैक करने के लिए cyborg को टाइम तो जरूर लगेगा और मुझे नहीं लगता बैटल के दौरान उसे ये सब करने का टाइम मिलेगा। तो यहाँ पर अगर cyborg अपने पावर्स एंड एबिलिटीज को iron man के खिलाफ अच्छे तरीके से यूज करके उसके ऊपर काफी सारे पावरफुल अटैक्स एंड स्ट्राइक्स कर पाए तो वो इस बैटल को जीत सकता है। वही iron man के लिए भी सेम है, वो भी अगर cyborg के खिलाफ अपने पावर्स एंड एबिलिटीज को अच्छे तरीके से यूज करके उसे काफी सारे पावरफुल स्ट्राइक्स एंड ब्लोज दे पाए तो वो भी इस बैटल को जीत सकता है। तो मेरे हिसाब से इन दोनों के पास ही जीतने का चांसेस फिफ्टी फिफ्टी है, लेकिन अगर इस बैटल से पहले दोनों को ही प्रिपरेशन की टाइम मिल जाए तो cyborg अपनी सेल्फ वेपन क्रिएशन को यूज करके iron man के खिलाफ काफी सारे पावरफुल वेपन्स बना सकता है और अपने पावर्स एंड एबिलिटीज को मॉडिफाई करके और भी ज्यादा इनहेंस्ड कर सकता है। वही iron man भी अपने आर्मर पर ऐसा प्रोटोटाइप डेवलप कर सकता है जिससे वो cyborg को हरा पाए। लेकिन विथ प्रिपरेशन टाइम मुझे लगता है इस बैटल को जीतने का चांसेस iron man के पास ज्यादा है क्योंकि उसकी इंटेलिजेंस की एग्जाम्पल तो हमने मूवी से देखा ही है। तो ये तो था सिर्फ मेरा ओपिनियन इन दोनों की बैटल को लेकर। आप लोग भी अपना ओपिनियन comment section पे जरूर बताइए कि आप लोगों को क्या लगता है इन दोनों में से जीतने का चांसेस किसके पास ज्यादा है। तो मैं मिलता हूँ आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो पे। Thanks for watching.